आप अपने दोस्तों के साथ जा सकते हैं, किन ये फान ने कहा यह सिर्फ उनके मना करने का तरीका था, हर बार जब मैं आपको फिल्म देखने के लिए आमंतरित करता हूँ, तो आप हमेशा व्यस्त रहते हैं, हालांकि ली जहन जेन को पता था कि इसका अंत ऐसे ही होगा, लेकिन जब उसने जवाब सुना तो उसे दुख हुआ, उसने उंगिनत प्रशन सक थे, लेकिन किन ये फान स्पष्ट रूप से उनमें से एक नहीं था, वहाँ उसकी छोटी बहन या प्रेमिका नहीं बनने जा रही थी, वहाँ उसकी पत्मी बनना चाहती थी, ये फान, ली जहन जेन और कहना चाहती थी, लेकिन उसका फोन बज उठा, ली जहनजेन का फोन डाइनिंग टेबल के किनारे पर रखा हुआ था फोन करने वाला लीउ था ली जहनजेन को एक सेकंड के लिए घबराहट महसूस हुई फिर वहाँ खुश हो गई उम मुझे यह कॉल लेने की जरूरत है ली जहनजेन ने तुरंट अपना फोन उठाया और अपनी सीट छोड़ दी वो नहीं चाहती थी कि किन ये फान एक शब्द भी सुने ली जहनजेन सीधे बाहर भागे उसने फोन का जवाब दिया उत्तेजना से बाहर उसने दूसरे पक्ष के मुह खोलने से पहले पूछा अरे लीउ क्या तुमने इसे पूरा कर लिया मैं बाखी के पचास हजार युवान को बाद में आपके खाते में स्थाना अंतरित कर दूँगा ओ, मिसली, मेरी गरिमा आपकी नजर में केवल एक लाख युवान के बराबर है काव्या ने व्यंगि किया तुम काव्या की आवाज सुनकर ली जेन-जेन सदमे में काम उठी उसने लगभग अपना फोन फैंक दिया क्यों? या कैसे समव हो सकता है? क्या हुआ था? उन्होंने पैसे क्यों लिए लेकिन वह करने में असफल रही जो उन्होंने कहा था मिसली, मैं याद रखूंगी कि आज क्या हुआ और आप इसके लिए भुक्तान करेंगे ध्यान से काव्या ने उसे सपष्ट रूप से चेतावनी दी तुमने मुझे धंकी देने की हिम्मत की हाला कि ली जेंजेन को डर लग रहा था लेकिन वह काव्या की बातों से चिट गई थी उसका चेहरा बदल गया वह अब शातिर लग रही थी हाँ, मैंने तुम्हें धंकी दी थी काव्या ने बिना किसी हिचकिचाहट के स्विकार किया ली जेंजेन अब गुस्से में थी लेकिन उसे पच्चतावा भी हुआ थोड़ी देर बाद काव्या ने कहा मिस ली, चूकी आप ऐसा करने में सक्षम है आपको इसके परिणाम भुगतने होंगे फिर काव्या ने ली जेंजेन के कुछ कहने से पहले ही फोन रख दिया ली जेंजेन इतनी पागल थी कि उसने लगभग अपना फोन तोड़ दिया वह वास्तव में काव्या की प्रिष्ठभूमी नहीं जानती थी लेकिन चूकी काव्या के पास कॉल करने के लिए लियू का फोन था इसलिए काव्या कोई साधारन व्यक्ति नहीं होना चाहिए इस प्रकार ली जेंजेन काव्या की धंकी के बारे में असज महसूस कर रही थे अब ली जेंजेन वास्तव में कोई फिल्म देखने के मूड में नहीं थी उसने खुद को किन यफान के साथ खाना खत्म करने के लिए मजबूर किया, फिर उसे घर चलाने के लिए कहा उसे डर था कि घर जाते समय उसके साथ कुछ भयानक हो सकता है ली जेंजेन ने किन यिफान को अपना साथ देने के लिए कहना बंद कर दिया, जिससे वहाँ खुश हो गया लेकिन अगर उसे कारण पता होता तो शायद वहाँ इतना शांत ना होता दूसरी तरफ काव्या ने फोन कार्ट दिया, फिर सीधे उस आदमी की तरफ फेंग दिया वहाँ मुड़ी और चली गई काव्या को नहीं पता था कि वे उससे बदला लेने की कोशिश करेंगे या नहीं वहाँ जो कुछ कर सकती थी, वहाँ अपनी रक्षा कर सकती थी काव्या कार के पास चली गई उसने बेहोश आदमी को ड्राइवर सीट से खीचा, फिर उसे जमीन पर पटक दिया वहाँ अपने भीतर बैठ गई काव्या ने कार स्टार्ट की और चली गई काव्या के जाने के बाद, सहयोगी के विपरीद दिशा में, एक काली मासराती वही रुप गई कार की खिरकी धीरे-धीरे नीचे चली गई अंदर दो आदमी बैठे थे, काव्या के जाने का रास्ता देख रहे थे जाइवर सीट पर कैजूल सूट में करीब 25 साल का एक यूवक सवार था उसका चहरा विसमय और उत्सा से भरा हुआ था वाह, मुझे उमीद नहीं थी कि यहाँ यूवा लड़की इतनी मजबूत और शक्तिशाली हो सकती है मुझे उसके साथ जगडा करने का मन कर रहा है आप निश्चित रूप से हार जाएंगे यात्री सीट से एक थंडी आवाज आई यूवक तुरंत परेशान हो गया यात्री सीट पर बैठने वाला व्यक्ति कई वर्ष बड़ा था वह सुंदर सुविधाओं के साथ लगभग तीस वर्ष का था उसके पास शक्ति की हवा थी यह सुनकर यूवक नाराज हो गया उसने शिकायत की बॉस अपने ही दोस्त को परेशान मत करो खीक है क्या आप उन सभी को एक मिनिट में हरा सकते हैं आदमी ने पूछा उम यूवक को शर्मिंदिगी महसूस हुई जाहिर है वह नहीं कर सका हाला कि वह उन्हें कुछ ही मिंटों में हरा सकता था लेकिन वह उस तरह से नहीं कर सकता था जैसे लड़की ने किया था जोआन फिंग, पता लगाओ की इन लोगों का मुख्या कौन है मेरी अनुमती के बिना किसी खरीदार का पैसा चोरी चिपे लेने की उनकी हिम्मत कैसे हुई आदमी ने थंडेपन से कहा वह जाहिर तोर पर नाराज था वह आदमी वास्तव में किंग ग्यांग, सीतु ये का अध्यक्ष था हाला कि किंग ग्यांग एक गिरोह था लेकिन इसके सिधान्त और नियम थे किसी खरीदार के पैसे को गुप्त रूप से लेना और सुरक्षा का शुल्क वसूलना अस्विकार्य था जो अनैतिक था बेशक, भले ही नियम थे, कुछ लोग उन्हें अपनी इच्छानुसार तोर देते थे यहां तक कि देश में भी कई भरष्ट अधिकारी थे जब तक उन्हें खोजा नहीं गया था, तब तक वे अनैतिक काम करते रहेंगे हाँ बॉस, चू जौन फेंग ने उत्तर दिया थोड़ी दूर जाने के बाद काव्या एक तरफ रुक गई, इसलिए नहीं कि वह खो गई थी, बल्कि उसे अपने असली ड्राइवर को खोजने की जरूरत थी वहाँ अब ड्राइवर के प्रती आधी चिंतित और आधी संदिग्ध थी अगर ड्राइवर गैंडिस्टरों में से एक था तो क्या होगा? क्या होगा अगर ड्राइवर खुद परेशानी में था? काव्या ने अपना फोन निकालते हुए कार रोख ली उसने तुरंथ ड्राइवर को बुलाया दुर्भागे से किसी ने उत्तर नहीं दिया जैसे ही काव्या पुलीस को बुलाने वाली थी च्रंक से एक आवाज आई काव्या के मन में अचानक एक विचार आया उसने तुरंथ एक बटन क्लिक किया फिर कार से बाहर निकली और ट्रंक की ओर चल पड़ी। वह वहाँ था। असली जाइवर जो उसे ले जाने वाला था, अब कसकर बंधा हुआ था और उसका मुह ट्रंक में चीर से भरा हुआ था। काव्या को देखकर उसकी आखे तुरंथ चमक उठीन। वह जानता था कि काव्या उसे बचाने के लिए यहां होनी चाहिए। वह उत्सा में काव्या के सामने बुद्बुदाया। जाइवर को सकुशल देखकर काव्या को भी राहत मिली। उसने तुरंथ उसे खोल दिया। उसके मुहों में लगा कपड़ा हटाया गया। ड्राइवर आजाद था। उसने फोरन माफी मांगी, मिस गो, I am sorry। मुझे नहीं पता कि उन्होंने मेरे साथ ऐसा क्यों किया। मुझे बचाने के लिए बहुत-बहुत धन्यवाद। यहां सोचकर ड्राइवर अभी दहशत से कांप रहा था। मुझे ख्षमा करें। यहां वास्तव में मेरी गलती है। वे मुझे निशाना बना रहे थे। काव्या ने कहा, फिर उसने उसे सब कुछ बताया जो अभी हुआ था। क्या, ड्राइवर हैरान था, लेकिन उसने काव्या को दोश नहीं दिया क्योंकि वह भी एक शिकार थी। क्योंकि अभी बहुत कुछ हुआ था, जब काव्या आखिरकार होटल पहुची, तो रात के आठ बस चुके थे। काव्या भूख से मर रही थी, तो उसने तुरंत रूम सर्विस को फोन किया। उसने आज दोपहर शहर में कपड़े खरीदने की योजना बनाई थी, लेकिन उसके पास अब समय नहीं था। हाला कि शॉपिंग सेंटर अब भी खुला था, काव्या न केवल अपने लिए कपड़े खरीदने जा रही थी। वो गुमान और गुक्विंग के परिवार के लिए भी कुछ खरीदेगी। इस प्रकार एक घंटा उसके लिए खरीदारी करने के लिए परियाप्त नहीं था काव्या के पास कपड़े का दूसरा बदलाव नहीं था। थोड़ा सर्थ था। सिटी जी के डाउंटाउन में सबसे बड़ा मनोरंजन स्थल किंग्स क्लब था। शोरगुल वाले क्लब में रंग बिरंगी रोशनी जगमगा उठी। पुरुशों और महिलाओं ने पागलपन से डांस फ्लो पर अपनी कमर हिलाई और हवा इच्छा और विलासिता से भरी थी। लेकिन एक निजी कमरे में जो मुख्य हॉल से अलग था केवल हलका संगीत और कोमल बागचीत थी। इस विशाल निजी कमरे में बिना बार गरल के केवल पाँच पुरुश थे। जाहिर है यहां कुछ खास चल रहा था। को जमीन पर पटक दिया, ऐसा प्रतीत होता है कि उसके दिल में गुस्सा है। मैंने सुना है कि रेड वुल्फ बहुत शक्तिशाली है। मुझे परवाह नहीं थी लेकिन मैंने इस बार देखा है। वह सचमुच बहुत शक्तिशाली है। वह एक दरजन से अधिक लोगों क के साथ लड़ सकता था और साथ को मार सकता था। उसे केवल दो बार गोली मारी गई थी, एक नगन उपरी शरीर वाले एक भारी मानसर व्यक्ति ने कहा। हाला कि वह अपने प्रतिदवन्द्वी से मृत्यू तक घ्रिना करता था, लेकिन वह उसकी प्रशनसा भी करता सौभाग्य से उसे गोली लग गई और वहा हमें ट्रैक नहीं कर पाया। या हमें धून लिया जाएगा, एक शातिर नजर वाले अपेकशाकृत छोटे आदमी ने कहा। लेकिन हम बहुत लापरवाह नहीं हो सकते। आखिरकार दूसरी टीम महत्वपूर्ण राश्च्रिय टीम की कप्तान है। शायद वहा किसी को हमारे पीछे आने के लिए भीजेगा। इसलिए जैसे ही हम कल सफलता पूर्वक व्यापार करेंगे, हमें खाली कर दिया जाएगा। लेकिन उन्हें शहर के केंद्र में वानिजिक भवन क्यों चुनना है। वहां बहुत सारे लोग है। क्या उन्हें खोजे जाने का डर नहीं है। एफ सी के उन्हें बस इस बात का डर रहता है कि हमें पैसा मिल जाए लेकिन उन्हें सामार नहीं देते। इसलिए सबसे सुरक्षित स्थान वह है जहां आसपास बहुत से लोग हो। अगर हम वास्तव में उन्हें सामार नह दूसरे कमरे में टेबल पर लैप्टॉप रखा था। स्क्रीन पर उपर पुरुशों के कमरे की तस्वीर दिखाई गई। एक आदमी लैप्टॉप के सामने एरफोन लगा कर बैठा था। उन्होंने वह सब कुछ सुना था जिसके बारे में उन्होंने चर्चा की थी। यहा दो आदमी खड़े थे। उन दोनोंने स्क्रीन पर भी देखा लेकिन उन्होंने जो कहा था उसे नहीं सुना। पॉस उनका अगला आंदोलन क्या है लेंग शोटिंग को अपना इयरफोन निकालते देख एक आदमी ने पूछा। वे शहर के व्यावसाईग भवन में व्या अगर उसमें उन्हें अभी माल डाला तो उनका सिर घबरा जाएगा। उन्हें वास्तव में पता नहीं था कि उनका सिर कहा था। यदि वे जानते होते तो वे उसके पास आकर तुरंद उसे माल डालते। अगले दिन काव्या सुभा आट बजे तक नहीं उठी। काव्या आज दोपहर दो बजे वापस सिटी एफ के लिए उडान भरेगी। शॉपिंग सेंटर में खरीदारी करने के लिए उसके पास पूरी सुभा थी। उसे बिल्कुल भी हडबड़ी करने की जरूरत नहीं थी। उसे आज शॉपिंग सेंटर में जो जेंगों के साथ अनुबंद पर हस्ताक्षर करने की भी आवशकता थी। नियत समय सुभा 11 बजे था जो लंच के लिए अच्छा समय था। काव्या उठी तो नीचे चली गई। उसने बाद में चेक आउट किया। शॉपिंग सेंटर ज्यादा दूर नहीं था। वहाँ पैदल चलने में करीब 20 मिनिट लग गए। इस प्रकार काव्या को टैक्सी लेने की कोई आवशकता नहीं थी। वह सीधे वहाँ चली गई। उसने अपना नाश्ता आधा कर लिया था। जब वहाँ आखिरकार दूसरी मंजिल पर चली गई। शॉपिंग सेंटर इतना बड़ा था। ऐसा लग रहा था कि यहाँ कभी खत्म नहीं होगा। काव्या को अचानक समझ नहीं आया कि कहां से शुरू करू। वहाँ बेतरतीब धंग से दोनों तरफ के कपरों के माध्यम से एक दिशा में चली गई। अगर उसे किसी ब्रांड का स्टाइल पसंद आता तो वहाँ अंदर चली जाती। कुछ समय बाद काव्या को एक इंटनेशन डिजाइनर ब्रांड मिला। यहाँ बेहद महंगा था। लेकिन कितना भी महंगा क्यों नहों काव्या के लिए अब कुछ भी नहीं था। आप से मिलकर अच्छा लगा, स्वागत है, जब काव्या ने कदम रखा तो एक सेल्सवुमेन तुरंद उसके पास आई। मिस, क्या मैं मदग कर सकती हूँ? क्या मैं उन कपरों पर एक नजर डाल सकता हूँ जो 40 के आसपास की महिला के लिए उप्युक्त है? काव्या ने प पूच ताच की, उसके पास मेरे जैसा ही शरीर है, अगर मैं इसे पहन सकती हूँ, तो यहां उसे भी फिट आएगा, काव्या ने जवाब दिया, काव्या 166 सेंटीमीटर लंबी और दुबली तली थी, फिर सेल्सवुमन ने काव्या को दिखाते हुए कपडों का एक तुक पुड़े को छूती, दूसरे हाथ ने पहले उसे पकड़ लिया, मैं यहां पसंद है, मैं इसे आजमाने जा रहा हूँ, यहां एक महिला थी जो अपने शुरुवाती 40-वे वर्ष में थी, वह शांदार कपड़ों में थी, लेकिन यहां केवल उसके रूपरंग तक ही सीमि काविया को यहां बरदाश नहीं हुआ कि महिला ने उसके हाथ से कपड़े का टुकड़ा पकड़ लिया, लेकिन वहां महिला ऐसे चली गई जैसे उसने काविया की आवाज नहीं सुनी हो, यहां देखकर काविया के चेहरे पर जुझलाहट के भाव आ गए, वहां आगे दुकान में मौझूद अन्य लोगों का ध्यान खीच लिया, लोगों ने तुरंद उन्हें देखने के लिए घेर लिया, ख्षमा करें, मैंने आपके सामने यहां परिधान चुना है, काविया ने शांती से कहा, अगर वहां ऐसा नहीं चाहती थी, तो उसे कोई आपती नही थी, लेकिन चूकी वहां चाहती थी, इसलिए वहां कभी भी महिला को इससे दूर नहीं होने देती थी, जी, सिर्फ इसलिए कि आप इसे पहले चुनते हैं, इसका मतलब यहां नहीं है, कि आप इसके मालिक है, यहां अब मेरे हाथ में है, खेर, अगर मैं कहूं कि मैं यहां सभी कप्रे चुंता हूँ, तो क्या इसका मतलब यह है कि आप उन्हें से कोई भी नहीं खरीद पाएंगे, महिला ने तिरसकार के साथ कहा. वा, मुझे उम्मीद नहीं थी कि तुम इतने अमीर हो. तुम भी उन्हें सब चाहते हो. अरे, क्या तुमने सुना है कि उसने अभी क्या कहा? इस महिला ने कहा कि उसे यहां सभी कप्रे चाहिए. मुझे लगता है कि आज आपको जो कमीशन मिलेगा, वह आपको मिलने वाले एक साल के कमीशन से ज्यादा होगा. काव्या ने एक सेल्स वुमन से कहा उसने जान बूच कर सच्चाई को तोडमरोर कर पेश किया अपना मुंहा बंद करे मैं ऐसी बात नहीं की महिला गुस्से में काव्या पर चिल्लाई हालांकि वह अमीर थी लेकिन यहां अंतराश्य डिजाइनर ब्रांड बहुत महंगा था और कपड़ों के एक तुकड़े की कीमत दर्जनों हजारों युवान थी यहां दुकान में जितने भी कपड़े होंगे उनकी कीमत कम से कम लाखों में होगी महिला बिलकुल इसे बरदाश्ट नहीं कर सकती थी भीर सब जानती थी कि काव्या सच को तोड़नोर कर पेश कर रही है किसी ने उसकी बातों को गंभीरता से नहीं लिया वास्तव में क्योंकि अगर मैं इसे चुनता हूँ तो मैं इसे खरीदने जा रहा हूँ और आप काव्या ने भढ़कारे हुए कहा तुम औरत पागल थी वह यहां भी समझती थी कि काव्या उसे जान बूच कर चुनौती दे रही है लेकिन वहां अभी भी चिडी हुई थी शमा करें महोद्या इस युवती ने पहले कपड़ों के इस तुपड़े को चुना था क्या आप कृप्या दूसरे कपड़ों पर एक नजर डाले सेल्सवोमन ने महिला से माफी मांगी यह सुनकर भेड तुरंट समझ गई कि क्या हुआ है महिला का व्यभार सभी को पसंद नहीं आया जियोली श्रीम्ती शाओ व्याइपी सिवर कार के साथ हमारे लगातार ग्राहक है उनके पास पहले चुन्ने की प्राथमिक्ता है श्रीम्ती शाओ के साथ मौझूद एक अन्य सेल्सवोमन ने बीच में ही टोका उसने काव्या के साथ मौझूद सेल्सवोमन की तरफ भी देखा जाहिर है पहले चुन्ने की तठाक्थित प्राथमिक्ता से इसका कोई लेना देना नहीं था सेल्सवोमन सिर्फ दम भी थी हाला कि जियोली ने चेतावनी को नजरंदास कर दिया उसने तरक दिया मिस वांग मैं आपसे असामत हूँ जो पहले आता है वहाँ पहले चुन सकता है यहां तक की एक VIP ग्राहक भी दूसरे ग्राहक के कपड़े नहीं चीन सकता है तुम मिस वांग वापस बहस किये जाने से नाराज थी यह मिस्वान हमेशा घमंडी थी और केवल अमीर लोगों की सेवा करती थी श्रीम्ती शाओ इस बीच यहां अक्सर ग्राहक थी वह जाहिर तोर पर श्रीम्ती शाओ के साथ दोस्ताना संबंध बनाना चाहती थी यहां एक अंतराश्य डिजाइनर ब्राण की दुकान थी सबसे सस्ती वस्तू की कीमत दरजनों हजारों यूआन है इसके अलावा एक सेल्सवुमेन को बिक्री पर दो परसेंट कमीशन मिल सकता है हर बार जब श्रीम्ती शाओ यहां होती तो वे कम से कम 80,000 यूआन खर्च करती कमीशन कई 1000 यूआन होगा सभी दर्शक जियो ली से सहमत थे वे भी असंतुष्ट महसूस कर रहे थे बिल्कुल एक VIP ग्राहक भी दूसरे ग्राहक से कपड़े नहीं ले सकता यहां उचित नहीं है यहां अनुचित नहीं है यहां दम भी है आप केवल VIP ग्राहकों कोई कपड़े क्यो नहीं बेचते जो कोई भी यहां कपड़े खरीदना चाता है उसके पास पहले VIP कार होना चाहिए सत्य जिन ग्राहकों ने उन्हें घेर लिया उन सभी ने मिस वाम की आलोचना की, जिससे उन्हें शर्मिंदिगी महसूस हुई, लेकिन उन्होंने मुहतोर जवाब देने की हिम्मत नहीं की। श्रीम्ती शाओ इसके बजाए चिद गई। तो क्या हुआ? मेरे पास काफी पैसा है। मुझे जो चाहिए वो खरीदूँगा। इससे आपका कोई मतलब नहीं। आप जो चाहे खरीद सकते हैं, लेकिन आप दूसरों से चीजे नहीं ले सकते, किसी ने तर्क दिया। बिल्कुल, इस महिला के पास शिष्टाचार बिल्कुल नहीं है, किसी ने कहा। आप? क्या आप जानते हैं, मैं कौन हूँ? ऐसा कहने की तुम्हारी हिम्मत कैसे हुई? मैं जो फू ज्वैली के चेर्मेन की पत्नी हूँ. श्रीम्ती शाओ नाराज थी. उसने अपनी पहच की संपत्ती थी. जो फू ज्वैली का मुकाबला करने की किसी की हिम्मत नहीं थी. काव्या थोड़ा हैरान हुई. उसे उमीद नहीं थी कि यहां महिला शाओ पिंग की पत्नी होगी. शाओ पिंग और जो जेंगों की आपस में नहीं बनती थी. काव्या इसलिए शाओ से डरते थे, लेकिन काव्या नहीं थी. उसने सीधे तोर पर आलोचना की, क्या आपको लगता है कि जो फूज वैलरी के अध्धक्ष की पत्मी के रूप में आप जो चाहे कर सकती है? तुम श्रीमती शाओ को उमीद नहीं थी कि काव्या शाओ परिवार से बिल्कुल नहीं खोला. आपसे मिलकर अच्छा लगा, मैनेजर. पहले मैं आपसे एक प्रशन पूछता हूँ. क्या यह सच है कि आपका वियाईपी ग्राहक दूसरे सामान्य ग्राहक से सीधे कपड़े ले सकता है जब तक वह जाता है? यह कैसे संभव है? जो पहले आता है वहाँ पहले क्या हुआ? चुकि दुकान में केवल एक वियाईपी ग्राहक श्रींती शाओ थी और श्रींती शाओ के साथ सेल्सवुमन वांग यूनुन थी, प्रबंधक स्वाभाविक रूप से सबसे पहले उनकी ओर मुड़े. वांग यूनुन को इस बात का अंदाजा नहीं था कि ब पसंद आया. मैं करीब से देखना चाहता था, लेकिन अप्रत्याशित रूप से श्रींती शाओ ने इसे मुझसे चीन लिया. मैंने उसे इसे मुझे वापस देने के लिए कहा लेकिन उसने मना कर दिया. इस बीच वांग यूनुन ने कहा कि श्रींती शाओ एक वियाईपी ग्राहक थी और उनकी प्राथमिकता पहले चुनना था, काव्या ने कहा. मैनेजर ने तुरंद अपना चहरा बदल लिया. उन्होंने काव्या के स्पश्चिकरन पर संदेर नहीं किया और वांग यूनुन को कोस्ते हुए कहा, वांग यूनुन तुम्हें क्या हो गया है? आ आलाकि मैनेजर यह स्वीकार नहीं कर सका कि उसने इस बार दुकान की प्रतिष्ठा को बर्बाद कर दिया. वांग यूनुन को अचानक पता नहीं चला कि क्या कहना है? वह जानती थी कि उसने गलत तरीके से व्यवहार किया था, लेकिन उसने जो कुछ भी किया था वह केव यह सुनकर वांग यूनुन चौंग गए. इमानदारी से कहूं तो उसे नहीं पता था कि इसका परिणाम इतना बुरा होगा. अब उसे सच में डर लग रहा था. अगर उसे निकाल दिया गया, तो उसे भेटर नौकरी नहीं मिली. उसने लगभग विंती की, प्रबंधक, क प्रबंधक ने कहा. प्रबंधक ने फिर श्रीम्ती शाओ की और मुड़ते हुए वांग यून्यून को नजर अंदास कर दिया. उन्होंने विनम्रता से समझाया, श्रीम्ती, शाओ, हमारी यहां हमारे नियम है. जो पहले आता है, वहां पहले चुंगता है. यदि आप कप तक इंतजार करना होगा, जब तक की मिस इसे नहीं चाहती. इसलिए कृप्या कप्रों का यहां टुकड़ा इस मिस को वापस कर दे. आपका बहुत-बहुत धन्यवाद. श्रीम्ती शाओ निश्चित रूप से ऐसा करने से ना खुश थी, न केवल कप्रों के टुकड़े के कारण, बल्कि इसलिए भी कि उन्हें अपमानित किया गया था. हाला कि जब से मैनेजर यहां था वहां उससे बहस नहीं करना चाहती थी. वहां भविश में इस दुकान से और कप्रे खरीदने वाली थी. हाला कि सिटी जी में ब्रांड के कई स्टोर थे, यह स्टोर कई और अद्वितिय था. मैं यहां बिल्कुल नहीं चाहता. किसे पड़ी है, श्रीमती शाओ ने नाखुश होकर कहा. उसने सीधे कप्रे का तुकड़ा वापस काव्या पर खेंका, फिर मुड़ी और चली गई. वह सब के सामने बहुत अपमानित हो चुकी थी और उसके पास अब के सेल्सवुमन को सौक दिये. जिसे सुनकर सभी लोग हैरान रह गए. इस लड़की ने प्राइस टैट को बिल्कुल नहीं देखा. वहां बहुत अमीर होनी चाहिए. एक ग्राहक जितना अधिक खरीदता है, उतना ही अधिक कमीशन एक सेल्सवुमन को मिल सकता है. जियो ल जियांग जिन्यू को नहीं भूलेगी. उसने जियांग जू के लिए एक काला अर्मानी सूट, एक स्वेटर और एक पैंट खरीदी. जहां तक जियांग जिन्यू की बात है, वहां अभी भी कम उम्रकी थी और उसे किसी डिजाइनर ब्रांड के कपड़े पहनने की जरूरत खरीदने गई. फिर सवाल काव्या के पास आया. उसे चूपेहान और अन्य लोगों के लिए क्या खरीदना चाहिए? उपहार अच्छे इरादों के बारे में थे, कीमत के बारे में नहीं. इसके अलावा यूमिक्सी को छोड़कर बाकी सभी अमीर बच्चे थे. उनके मेहंगे उपहार खरीदना बुद्धिमानी नहीं थी. खोड़ी देर बाद, काव्या ने चूपेहान और यूमिक्सी दोनों में से प्रतेक ने लैंकों में परफ्यूम खरीदने का फैसला किया, जिसकी कीमत एक हजार यूआन से अधिक थी. यूमिक्सी के पास एक अच्छ के लिए उसने उनके लिए चार अर्मानी वॉलेट खरीदे, जिनकी कीमत लगभग एक हजार यूआन थी. काव्या अंत में संतुष्ट महसूस कर रही थी. जब उनकी कमपनी खुली, तो उन्होंने उनके लिए जेड से बने कुछ गहने तयार करने की योजना बनाई. जब का नियत स्थान वानिजिक भवन के बगल में एक रेस्तरा था. काव्या कमर्शल बिल्दिंग से निकलने के बाद सीधे रेस्टोरेंट चली गई. उसने लिफ्ट में कदम रखा. जब दर्वाजा लगभग बंध हो गया था, एक आदमी अचानक अंदर आया और गलती से का और कोई कठोर वस्तु है. यह धातू की तरह महसूस होता था और आकार काव्या के लिए काफी जाना भचाना था. अचानक काव्या के मन में एक विचार आया. क्या यह बंदूक थी? यह सोचकर काव्या ने तुरंट अपनी जेड आइस का इस्तमाल किया. यह वास्तव में बंदूक थी. उसी समय काव्या ने अपने आसपास के अन्य चार आदमियों को स्कैन करने के लिए अपनी जेड आइस का इस्तमाल किया. उसे एक बार में घबराहट महसूस हुई. इन पांचों लोगों ने अपनी कमर पर बंदूक तान रखी थी. बंदूक के साथ एक आद आदमी के हाथ में रखे बॉक्स को देखने के लिए अपनी जेड आइस का इस्तमाल किया. अंदर सफेद पाउडर के बैक थे. हालांकि काव्या ने खुद कभी भी श्वेच शक्ती को आजमाया नहीं था. लेकिन अपने सम्रद अनुभव के अनुसार उससे तुरंद एहस नहीं बनाई. लिफ्ट पाचवी मंजिल पर रुखी. काव्या लिफ्ट से निकल गई. इत्तेफाक से पाचों आदमी पाचवी मंजिल पर भी चले गए. काव्या नियुक निजी कमरे में चली गई. उसके आश्चरे के लिए उसका निजी कमरा उन पुरुषों के निजी क क्या है? इसलिए मैंने अभी तक और नहीं किया. अब क्रिप्या भोजन का आदेश दे. जो जेंगों ने मेन्यू काव्या को सौप दिया, फिर सर्विस की घंटी बजाई. जब एक वेटर ने दर्वाजा खोला, तो काव्या ने देखा कि आदमियों का एक समू वहां से परिचित थी. हाला कि जब उसने देखा, तो वे जा चुके थे. काव्या बहुत से पुरुषों को नहीं जानती थी, और उनमें से भी कम उस पर कभी न भूलने वाली चाप छोड़ सकते थे. इस प्रकार वह तुरंत जान गई कि वहां कौन था. वहां आदमी वही होना चा अंकल जो क्रिपया अपनी मदद करें और अपनी पसंद का कुछ ओर्डर करें. जो जेंगों ने मेनू लिया. उसने दो व्यंजन भी मंगवाए और फिर वेटर को मेनू थमा दिया. काव्या को देते हुए एक फाइल पेपर बैग निकाला. बॉस, मैंने अनुबंध स्था कावेस को पढ़ने लगी. अपनी शक्तिशाली जेड आंखों के साथ काव्या के लिए अनुबंध को जल्दी से पढ़ना बहुत आसान था, लेकिन जो जेंगों के सामने काव्या को धों करना पड़ा. उसने जान बूच कर कागजों पर अधिक समय बिताया ताकि यह स्वा कावेस कारी निदेशक थे. उसे प्रवचन का पूर्ण अधिकार था. जेड ब्यूटी ज्वैली कंपनी की पंजीकृत पूंजी सो मिलियन युआ थी. मासिक वेतन के अलावा जो जेंगों के पास जेड ब्यूटी ज्वैली कंपनी के 20% शेर भी है. ठीक है, मुझे लगता है कि यहां अच्छा है, काव्या ने कहा. उसने पार्टी ए में अपने नाम पर हस्ताक्षर किये और फिर जो जेंगों को सौप दिया. जो जेंगों ने भी अपने नाम पर हस्ताक्षर किये. काव्या बगल के निजी कमरे में देखने के लिए अपनी जेड आइस का इस्तमा इसलिए वह कुछ भी नहीं सुन सकी क्योंकि वे जोर से नहीं बोल रहे थे। एक घूंट पीने के लिए चाय का प्याला उठाते हुए काव्या ने अपनी द्रिष्टी वापस लाई। हालांकि बगल के निजी कमरे से सटे निजी कमरे में तीन कुरुश थे। उनमें से एक था लेंग शोटिंग। लेंग शोटिंग ने ब्लैक कलर के कपड़े पहने हुए थे। वह लंबा और अभिव्यक्ति हीन था। वह इयरफोन लगा कर बगल के कमरे से आवाज सुन रहा था और बातचीत पर नजर रख रहा था। इस बीच एक युवक लेंग शोटिंग से बात करते हुए चला गया, कप्तान, हमारे और दुश्मनों के अलावा, इस मंजिल पर एक और निजी कमरे में भी लोग हैं। यहां तक की बग को गुपत रूप से लेंग शाउटिंग के एक आदमी द्वारा सेट किया गया था जिसने खुद को वेटर के रूप में प्रच्छन किया था। दस तक दस तक। उसी समय काव्या के निजी कमरे का दर्वाजा खटखटाया गया और फिर धक्का देकर खोला गया। हालांकि काव्या वेटर थी लेकिन उसे आश्चर्य हुआ दो आदमी जो लगभग 30 के आसपास थे अंदर आए। एक सैन्य अधिकारी के रूप में मेरा प्रमान पत्र है। इस तल पर इस समय हमारी सेना एक कार्य को अंजाम दे रही है। आपकी सुरक्षा के लिए मुझे आशा है कि आप तुरंट उपर एक निजी कमरे में जा सकते हैं। इसके बारे में खेद। यह जानकर जो जहेंगों पूरी तरह से चौप गया जबकि काव्या केवल थोड़ी हैरान थी। इसका बगल के कमरे के लोगों से कुछ लेना देना होगा। हाला कि क्या वह आदमी सेना से हो सकता है? खेर वह आदमी एक फौजी आदमी जैसा दिखता था। जरूर काव्या भी शामिल नहीं होना चाहती थी। उसने जवाब दिया और होटल प्रबंधक और सैन्य अधिकारी का पीछा करते हुए जो जिंगों के साथ चली गई। हाला कि जैसे ही वे कमरे से बाहर निकले, कमरा नंबर 4 के बाहर खड़े दो लोगों ने तुरंट पलट कर देखा। होटल मैनेजर अचानक घबरा गया। उसका चहरा तुरंट पीला पड़ गया क्योंकि वह सपष्ट रूप से जानता था कि संदिग्ध उस निजी कमरे में सही था। काव्या और अधिकारी दोनों जानते थे कि कुछ बुरा हो सकता है। होटल मैनेजर की प्रतिक्रिया से उन लोगों का ध्यान आकरशित होने की संभावना थी। अधिकारी ने तुरंट एक कदम आगे बढ़ाया और होटल मैनेजर को ब्लॉक कर दिया। उसमें मैनेजर को चेतावनी भरी निगाह से देखा। हाला कि जो दो लोग बाहर थे वे पहली ही मैनेजर का चेहरा देख चुके थे। उन्हें लगा कि अभी कुछ गलत होना चाहिए। उन्होंने पुकारा, रुको। होटल का मैनेजर काम उठा, लेकिन अधिकारी की चेतावनी भरी निगाहों से उसने खुद को शांत करने के लिए मजबूर कर दिया और तुरंथ एक फार्मूला बद्ध मुस्कान बिखेर दी। महाशय आपसे मिलकर खुशी हुई। मेरे द्वारा आपके लिए क्या? किया जा सकता है, उसने उस व्यक्ती से पूछा जिसने उसे बुलाया था। दोनों आदमियोंने एक जानकार नजर का आदान प्रदान किया, फिर उनकी ओर चल पड़े। काव्या और अधिकारी दोनों सतर्क थे, उन्हें पता था कि चीजें गलत हो सकती हैं। लेकिन वे संदेह पैदा करने से डरते थे, इसलिए उन्होंने अस्थाई रूप से खड़े रहने का फैसला किया। दो आदमी उपर चले गए, फिर तुरंट उन पर निशाना साधने वाली बंदू के निकाल ली। अंदर आना, वे चुकचाप बोले। होटल के प्रबंधक और जोर जेंगों के चहरे तुरंट पीला पड़ गए। वे आतंग से काम रहे थे। इसके बजाए काव्या और सैन्य अधिकारी शांत रहे, लेकिन फिर से संदेह पैदा न करने के लिए उन्होंने अच्छी तरह से सहयो किया और उनके चहरे पर डर दिखाया। उन सभी को वापस नीजी कमरे में ले जाया गया। कमरा नमबर पाँच में लेंग शाउटिंग थे। उसने बाहर कैमरे लगा रखे थे ताकि वहाँ देख सके कि क्या हो रहा है। कप्तान, हमें क्या करना चाहिए? वे बहुत समवेदन शील है। एक आदमी ने चिंतित होकर कहा। धीरज रखो, लेंग शाउटिंग ने कहा। लेंग शाउटिंग उनमें से अपेकशाकरित छोटे आंकड़े से नहीं चुके। वह थोड़ा परेशान और बेचेन था। ऐसा लग रहा था कि वहाँ उसकी सुरक्षा को लेकर चिंतित है। कमरा नमबर तीन में आपने अभी हमें देखा है। तुम इतने डरे हुए क्यों लग रहे हो एक संदिग्ध ने होटल मैनेजर से पूछा। वह होटल मैनेजर को पहचानता था इसलिए वह विशेश रूप से समवेधन शील था। उम कुछ नहीं होटल प्रबंधत ने इन काव्या ने उस आदमी की बंदूग की तरफ देखा। उसने अभी तक इसे कौक नहीं किया था। अगर काव्या अपनी बंदूग लेने जाती तो आदमी के पास गोली चलाने का कोई मौका नहीं होता। दूसरे शब्दों में काव्या के लिए ऐसा करना सुरक्षिक था। काव्या ने मिलिटरी ऑफिसर को ज्यान भरी निगाहों से देखा। बाद वाला तुरंट समझ गया। सैन्य अधिकारी भी चकित था। यह जवान लड़की बिलकुल नहीं गरी। वह पहले अभिनय भी करना चाती थी। सच कहूं तो फौजी अफसर को काव्या की काबिलि की हिम्मत की जिससे पता चला कि उसके पास साहस और ख्रमता दोनों है। काव्या ने फिर अभिनय करना शुरू किया। वह बिजली की तरह उस आदमी के पास आई और उसका हाथ पकड़ लिया। एक जटके की आवास के साथ आदमी का हाथ तूट गया। इस बीच सैन्य कोशखो बैठा। क्योंकि अधिकारी की बंदूक साइलेंसर से लेस थी, उसने कोई आवास नहीं की। उसने दूसरे आदमी के सिर में सती गोली मारी। वह आदमी फिर चुपचाप जमीन पर गिर पड़ा। यह सब इतनी तेजी से हुआ कि लोगों का ध्यान ही नहीं गया दोनों व्यक्तियों को अभी भी यहाँ एहसास नहीं हुआ कि उन दोनों के मारे जाने से पहले क्या हुआ था। होटल के प्रबंधक और जो जेंगों दोनों ने सदमे में अपनी आखे गोल कर ली। उन्हें ऐसा लग रहा था जैसे वे किसी सपने में हो। इसके बजाए स कम से कम दस वर्षों के लिए सेना में रहा था और कम से कम दस वर्षों के शैतान प्रशिक्षन से गुजरा था। यहां लड़की किस तरह के प्रशिक्षन से गुजरी थी। सैन्य अधिकारी ने मन ही मन सोचा। हाला कि उसने सोचा उसने नहीं पूछा। आखिर यहां उन के कमरे से कोई बाहर जा रहा है। जैसे ही वहा आदमी बाहर आया, उसे लाशे मिल गई। उस समय काव्या एक और शब्द कहने से पहले भाग गई। कमरे में मौझूद बाकी लोग हैरान रह गए। उन्हें कुछ पता नहीं था कि वहा क्या करने जा रही है। जो जेंगों एक नजर देखना चाहता था क्योंकि वहा काव्या की सुरक्षा को लेकर चिंतित था। हालांकि उन्हें सैन्य अधिकारी ने रोक लिया। इसके बजाए सैन्य अधिकारी ने उसका पीछा किया। दूसरी तरफ लेंग शोटिंग ने देखा कि काव्या बाहर आ रही है। क से पहले कि वहां आदमी काव्या को आते देखता, काव्या ने उसे जोर से मारा। थोड़ी ही देर में यूवक होश खो बैठा और जमीन पर गिर पड़ा। काव्या ने फिर अपनी बंदूग पकड़ ली। यहां देखकर लेंग शाउटिंग और उनके लोग जो स्क्रीन पर घूर रहे थे, साथ ही काव्या का पीछा करने वाले सैन्य अधिकारी सभी चौक गए। वे अब समझ गए थे कि काव्या ने ऐसा क्यों कहा कि अब बहुत देर हो चुकी है। लेकिन उसे कैसे पना चलेगा कि कोई आदमी बाहर आ रहा है। यहां जानकर कि काव्या सुर इंसम आदमी की तारीफ करने का यह सही समय नहीं है। नीजी कमरे में वापस जाओ लेंग शाउटिंग ने काव्या से कहा। मैं अपनी रक्षा कर सकती हूँ। काव्या ने उत्तर दिया। वह वापस नहीं जाएगी। लेंग शोटिंग की भौहे तन गई। वह का दौर चला। गोलियों की आवाज सुनते ही पूरी बिल्डिंग में दहशत फैल गई। लोग छिपने की कोशिश करते हुए भाग गए। इमारत भी थोड़ा हिल गई। जो जेंगों और होटल मैनेजर डर गए और सीधे टेबल के नीचे छिप गए। जो जेंगों पहली ही दे दी गई और घटनास्थल की सफाई कर दी गई। हाला कि काव्या कमरे में नहीं गई लेकिन वहसपश्ट रूप से जानती थी कि अंदर क्या हो रहा था क्योंकि उसने अपनी जेड आईज का इस्तमाल किया था। लेंग शोटिंग के साथ केवल तीन आदमी थे जबकि दूसरी पाटी में साथ या आठ आदमी थे। लेकिन संदिग्ध के लिए लेंग शोटिंग और उसके आदमियों की उपस्तिती इतनी अपरत्याशित थी। इस प्रकार जब दूसरे पक्ष ने प्रतिक्रिया व्यक्त की तब तक बहुत देर हो चुकी थी और वे सौप सकें। काव्या अपने निजी कमरे में जाने के लिए मुड़ी। उसने जो जेंगोंग और होटल मैनेजर को बताया कि अब वह ठीक है। बॉस क्या तुम ठीक हो जो जेंगोंग ने काव्या की आवाज सुनी। वह तुरंक होटल मैनेजर के साथ टेबल के नीचे से लेकल गया। यहां देखकर काव्या को हसी आने का मन हुआ लेकिन उनका मजाक उड़ाने का उसका कोई इरादा नहीं था। यहां एक बंदूक युद्ध था और यहां पूरी तरह से समझा जा सकता था कि लोग दर गए थे। मैं ठीक हूँ। काव्या ने उत्तर दिया। प्रबंधक, मुझे लगता है कि अभी जो कुछ हुआ है, उसके कारण आपको रिस्तरा को कुछ समय के लिए बंद करने की आवर्शकता है। हम आपको यहां परिशान नहीं करेंगे। काव्या ने कहा। जरूर जरूर। मुझे इस बात का बहुत अफसोस है, मिस। ओ, मु अभी तक सदमे से उबर नहीं पाई थी, बाहर चली गई। त्रिप्या प्रतीक्षा करें। इससे पहले कि वे दूर जाते, लेंग शोटिंग ने उन्हें रोक दिया। सर, क्या चल रहा है। काव्या पलट गई। उसने लेंग शोटिंग को अपनी बड़ी-बड़ी खू पुलीस कर्मियों को निजी तोर पर बंदूके रखने की अनुमती नहीं है। एक बार मिल जाने के बाद इसे अवैद व्यवहार के रूप में नियंद्रित किया जाना चाहिए। हर कोई हैरान रह गया। क्या? इस जवान लड़की के पास बंदूक थी? उन्होंने देखा था कि युवा लड़की केवल एक बंदूक के बारे में उच्चुक थी. काव्या पहले तो ऐसा करने के लिए अनिचुक थी, लेकिन फिर उसने इस्तिफा देकर अपने बैक से एक बंदूक निकाली और उसे वापस लेंग शोटिंग पर फैंक दिया. इसे तुमसे छुप जो जहंगों ने तुरंत उसका पीछा किया. जब काव्या मार्क के अंत में गायब हो गई, लेंग शोटिंग ने संदिग्द को पाया जो निजी कमरे नंबर तीन में जमीन पर पड़ा हुआ था. उसे लगा कि कुछ ठीक नहीं है. उन्होंने पास जाकर आरोपी के शव की तलाशी ली. कुछ नहीं. दरसल काव्या अपने साथ एक और गन ले गई थी, जो उस संदिग्द की थी. अगर काव्या के पास दूसरी बंदूक नहीं होती, तो वहा लेंग शोटिंग को पहली बंदूक देने को तयार नहीं होती. लेंग शावटिंग नाराज था, लेकि सिटी एफ में नमबर तीन हाई स्कूल की छात्रा है. वहां हमेशा उसे बाद में धून सकता था. बॉस, आप बहुत कमाल के हैं, जब वे होटल से बाहर निकले, तो जो जेंग हों आखिरकार सदमे से उबर गए. वहां अब काव्या की पहले से कहीं अधिक प्रशंसा करता था. काव्या महज 18 साल की लड़की थी. अगर मैं कुछ नहीं कर पाती, तो मैं आजादी से घूमने की हिम्मत नहीं कर पाती, काव्या ने कहा. ठीक है, जो जेंग हों काव्या की बात से सहमत था. उनका हमेशा से मानना था कि काव्या पत्थर के जोए में उत्कृष्ट सती रिकता वाली कोई साधारन लड़की नहीं थी. लेकिन आज वह फिर से चौक गया था. अरे मालिक, क्या खाओगे? हमने अभी तक नहीं खाया है, जो जेंग हों ने पूछा. काव्या हाला की थोड़ी देर के लिए बोली, चलो गर्म बरतन लेते हैं. जरूर जो जेंग हों को सुविधा के लिए एक कार खरीदने के लिए कहा. उन्हें ऐसी कार चुनने की अनुमती दी गई थी, जिसकी कीमत एक मिलियन युवा के भीतर हो. इसके बाद काव्या चली गई. हवाई अड़े के रास्ते में, काव्या ने सोचा कि अगर वह किसी शक्तिशाली व्यक्ती को जानती है, तो घर खरीदना जल्दी होगा. सिटी एफ में जिन लोगों को काव्या जानती थी, उनमें केवल एन कियान और किन यिफान ही विश्वसनिय थे. काव्या की पहली पसंद किन यिफान थी. वह एन कियान की प्रिष्ठ भूमी नहीं जानती थी और निश्चित नहीं थी कि एन कियान में उसकी मदद चरने की क्षमता है या नहीं. इस प्रकार, काव्या ने किन यिफान को बुलाया. उसी समय किन यिफान ली जैन्यू के साथ एक कैफे में बैठा था. किन यिफान एक परिपक्व और स्थिर व्यक्ति था, लेकिन एक बार इसमें काव् को देखा और असज महसूस किया. क्याकिन ये फान काव्या को इतना पसंद करती थी? हाला कि वह काव्या से नफरत करता था, उसे मानना पड़ा कि काव्या साधारन नहीं थी. उसके पास अच्छी उपस्थिती और असहनिय भाग्य, साथ ही पत्थर के जोए में प्रतिभा भी थी. इसके अलावा, ली जहनजेन कर सदमे में घर आये थे. वह तब जानता था कि काव्या को सबक सिखाने के लिए ली जहनजेन ने गैंस्टर का एक समोव नियुक्त किया था. लेकिन अप्रत्याशित रूप से काव्या पूरी तरह से ठीक थी. उसने लीव के फोन से ली के लिए कुछ भी कर सकता था. यह संभव था कि उसने पैसो के लिए ली जहनजेन को धोका दिया हो. लेकिन आज सुबह उन्होंने खुद इसकी जाच की थी. काव्या द्वारा लियू और उसके लोगों को घायल कर दिया गया था और वे सभी अब अस्पताल में थे. ली ज कुल भी परवाह नहीं करता. लेकिन यदि वह एक शक्तिशाली अमीर परिवार से होती, तो उसे अपने परिवार की भलाय के लिए दूसरी बार सोचना पड़ता. ली जहन्यू ने पहले काव्या की जाच करने का फैसला किया. सौभाग्य से भले ही काव्या जानती थी कि ल जल से जल करवा सके, काव्या ने पूछा. किन यफान ने खुशी से जवाब दिया, आपने सही व्यक्ति को फोन किया है. मेरा एक दोस्त है, जो वास्तव में फेंगवा लग्जरी मेंशन का सेल्स नानिजर है. मैं आपको बाद में कॉल करूंगा ताकि आपको सर्वोतम स् जूट मिल सके. किन यफान को पता था कि काव्या के पास सो मिलियन युवा से अधिक की संपत्ति है, इसलिए जब उसने कहा कि वह फेंगवा लग्जरी मेंशन में घर खरीदने जा रही है, तो उसे आश्चर्य नहीं हुआ. इसके अलावा, वह सम्मानित महसूस कर रहा था कि काव्या मदद के लिए उसके पास आई. महान, बहुत बहुत धन्यवाद, काव्या ने किन यफान की दया को स्वीकार किया. उसने वास्तव में छूट की परवाह नहीं की, लेकिन वह इसे अस्वीकार भी नहीं करेगी. आपका स्वागत है. एक बार यहा हो जाने के बनाना चाहता हूँ. मैं इसे यकुई जेड स्टोर को देनी की योजना बना रहा हूँ ताकि जब आप सिटी एफ में वापस आ जाए तो इसने मेरी मदद कर सकें. क्या? आपने और जेड काट दिया है. इसका प्रकार क्या है? जेड के बारे में सुनकर किन यफान इतना उ तो यहां एक उच्चस करिया जेड होना चाहिए. जब तुम वापस आओगे तो तुम्हें पता चलेगा. बेशक यहां सामान्य नहीं है. काव्या ने जान बूच कर इसे गुप्त रखा. लेकिन किन यफान के लिए यहां बस थंडे पानी की एक बालती थी जो उस पर गिर रही थी और उसका उत्सा तुरंद बर्बाद हो गया. इसके बजाए वहां अब अती उत्सुक था. उसने शिकायत की तुम मेरे साथ ऐसा कैसे कर सकते हो. यहां अत्याचार है. मैं यहां देखने के लिए इंतजार नहीं कर सकता कि यहां किस प्रकार का है. मैं कल सुबा वा कावया आज वापस जा रही है. इसलिए उसे आश्चर्य नहीं हुआ कि वहां अब हवाई अड़े पर थी. किन येफान के फोन रखने के बाद ली जहन्यू ने एक सार्थक नजर से उससे पूछा. लड़की कावया के प्रती तुम्हारा रवया अलग है. मुझे सच था तो वह खुश और तनाव मुक्त महसूस करता था. मुझे पता नहीं है किन येफान ने असपश्च जवाब दिया क्योंकि वह वास्तव में नहीं जानता था. हाला कि उसके असपश्च जवाब से पता चला कि वह वास्तव में उसे पसंद कर सकता है. हाला कि ली को अब भी उम्मीद थी. किन यफान के माता-पिता ली जहन-जेन को पसंद करते थे. वे सभी चाहते थे कि किन यफान ली जहन-जेन से शादी करे लेकिन वे किन यफान की पसंद का भी सम्मान करेंगे. इसलिए ली परिवार अपने रिष्टे की भलाई के लिए किन यफान स में काव्या का जिक्र नहीं था। हाला कि काव्या ने बंदूक युद्ध में बहुत मदद की थी, लेकिन लेंग शाउटिंग को डर था कि अन्या बदमाशो द्वारा उसका बदला लिया जाएगा, इसलिए उसने उन्हें उसका नाम नहीं लेने का आदेश दिया। दोपहर तीन बजकर पंदरा मिनिट बजे विमान सिटी एफ के हवाई अड़े पर उत्रा। काव्या ने अपना फोन चेक किया और देखा कि उसे किन यफान का संदेश मिला है। किन यफान ने उसे बताया कि उसने सब कुछ तै कर लिया है। मैसेज के साथ उनके दोस्त का नाम और नंबर जुड़ा हुआ था। उस आदमी का नाम वेई जिरुई था। काव्या ने उन्हें धन्यवाद देने के लिए वापस मैसेज भेजा। जब काव्या एरपोर्ट से बाहर निकली तो उसने गुमान को कॉल किया। उसने अपनी मा को बताया कि वहाँ वापस आ गई है। लेकिन उसने अस्पताल वापस जाने से पहले घरों को देखने की योजना बनाई। काव्या टैक्सी लेकर सीथे फेंगुआ लगजरी मिंशन के लिए निकली। अपने रास्ते में उसने वी जिरुई को विनम्रता से यहाँ बताने के लिए बुलाया कि वहाँ आ रही है और उसका इरादा है। वेई जिरुई निश्चित रूप से इस तरह के लागदायक सौदे को अस्विकार नहीं करेंगे। इसके अलावा काव्या को उसके अच्छे दोस्त ने मिलवाया था इसलिए वेई जिरुई ने स्वाभाविक रूप से अपना जुनून दिखाया। आपसे मिलकर अच्छा लगा। क्या मैं पूच सकता हूँ क्या आप मिजगू है। लड़की इतनी छोटी थी और दो घर भी खरीदना चाहती थी। हालांकी चूकी उसका परिचे किन ये फानवारा कराया गया था, वहां अवश्य ही बहुत अमीर होगी। वैसे भी वेई जिरूई तब तक विनम्र रहेंगे जब तक कोई ग्राहक आता है, चाहे वहां अमीर हो या न हो। यह सेवा उद्योग में एक कर्मचारी की बुन्यादी योग्यता थी। मैं काव्या हूँ। आपको मिस्टर वेई होना चाहिए। काव्या ने उतर दिया। हाँ, मैं वी जिरूई हूँ। आपसे मिलकर अच्छा लगा, मिस्गू। फेंगूआ लग्जरी मेंशन में आपका स्वागत है, वी जिरूई ने काव्या से कहा। मिस्गू, यिफा ने मुझे आपके अनुरोधों के बारे में बताया। हालाकि मुझे लगता है कि पहले आपको फेंगुआ लग्जरी मेंशन के वातावर्ण से परिचित कराना बहतर होगा. कृप्या मेरा पीछा करें. वेई जिरुई ने काव्या को प्रदर्शनी हॉल में निर्देशित किया और कहां फेंगुआ लग्जरी हवेली सिटी एफ मे सबसे उच्च अंध आवासियक शेत्र है. स्थान बहुत अच्छा है. यहां शहर के करीब है, लेकिन यहां शान्थ है. फेंगुआ लग्जरी मेंशन से सड़क के पार एक मध्यम आकार का शॉपिंग मॉल है. अंदर खादिय सुपरमार्केट, कपड़े, फनीचर आदी भ ही है. इसलिए यहां रहना बहुत सुविधा जंध है. फेंगुआ लग्जरी हवेली की सुविधाएं, संदरक्षण और संपत्ति सेवा सभी उच्च गुर्वत्ता वाली है. फेंगुआ लग्जरी हवेली की योजना एक केंद्रिय जिले के भीतर एक जिले के रूप में प्रतेक जिला स्वतंत्र फाटकों के साथ चार और आठ भवनों के बीच एक समुदाय बनाता है। सुरक्षा गार्ड उसे जितनी जल्दी हो सके बाहर ले जाएगा। अंदर छोटे वर्ग, हरियाली, स्विमिंग पूल, अवकाश बार, जिम और छोटे भोजन सुपरमार्केट भी है। मिस गुक, यदि आप अच्छी तरह से सजाए गए घर चाते हैं, तो स्थान और मंजिल के विकल्प सीमित हैं, क्योंकि हमारे पास प्रत्यक इमारत में अच्छी तरह से सजाए गए घरों के साथ केवल तीन मंजिले हैं। हर बिलिंग के फ्लोर अलग-अलग है। तो इसमें केवल तीन मिनिट लगते हैं। वेई जिरुई ने फिर काव्या के लिए स्थान बताया। घर जिले के सामने के आधे हिस्से में थे और यहाँ वास्तव में एक अच्छी स्थिती थी। कि जोन में 5 इमारते हैं और यी 3 के निर्मार में 3-3 बेडरूम वाले घर है। हालाकि वे एक ही मन्जिल पर नहीं है। रत्ते घर 120 वर्ग मीटर बढ़ा है। जी 2 के निर्मार में 3-3 बेडरूम वाले घरों के साथ जी जोन में 4 भवन भी है। उनमें से दो नौवी मन्जिल पर है और आकार अपेक्षाकृत बड़ा है। यहां 160 वर्ग मीटर बड़ा है जिसमें एक इंडोर गार्डन, तीन कमरे और एक बैठक, एक अध्ययन, एक रसोई और तीन बाथरूम है। लिविंग रूम में एक बड़ी बालतनी है। यहां अपार्टमेंट का एक मॉडल है। कृपिया एक नजर डालें। यहां कहकर वेई जिरुई ने काव्या को मॉडल शेत्र में जाने के लिए निर्देशित किया। इससे पहले कि काव्या घरों का आकार देखती, वहां पहले से ही 160 वर्ब मीटर का एक घर खरीदने की योजना बना चुकी थी। हाला कि उसने महसूस किया कि यहां उसके और उसकी मा के लिए थोड़ी बड़ी थी, सौभागे से एक ही मंजिल पर दो घर थे, अगर गू। क्विंग का परिवार भी आ जाता है, तो यहां बहुत जीवन्त होगा। काव्या 160 वर्ग मीटर के घरों से बहुत संतुष्ट थी, लेकिन यहां तै करने से पहले कि वहां पहले उसकी सजावट पर एक नजर डालना चाती थी। हालांकि फैंगवा लग्जरी मेंशन एक उच्च श्रेनी का जिला था और इसकी सजावट भी उच्च गुर्वत्ता की थी। पहले व्यक्तिगत रूप से देखना बहतर था। वे दर्शनिय स्थलों की कार ले गए और तीन मिनट के भीतर पहुँचे। अगर रास्ते में कोई नहीं चड़ता और उतरता है, तो यहां और तेज हो सकता है। इसके बाद वे लिफ्ट से नौवी मंजिल पर गए। वे जिरूई ने काव्या के लिए दर्वाजा खोल दिया। एक बार जब वे अंदर चले गए, तो एक इंडोर गार्डन नजर आया। दर्वाजे के पास जूतों की अलमारी पड़ी थी। बगीचे में एक चाय की मेज और मचली के टैंक थे। लेकिन फिश टैंक में कोई मचली नहीं थी क्योंकि घर पर कबजा नहीं था। लिविंग रूम में एक जूमर, सोफा, कॉफी टेबल, काली, टीवी कैबिनेट और एक टीवी था। टीवी 50 इंच बड़ा था। डाइनिंग रूम में डाइनिंग टेबल और कुरसिया थी। किचन में फ्रिज, ओवन, गैस स्टोव, रेंज हुड, बर्तन और पैन थे। अधैन में बुकेस, एक देस्क, तीन सीटों वाला एक छोटा सोफा और एक छोटी सी कॉफी टेबल थी। मास्टर बेडरूम में एक बाथरूम, कपड़वार, बिस्तर, अलमारी और एक ड्रेसिंग टेबल था। दूसरे बेडरूम में एक टॉयलेट, बेड, वाडरोब, एक देस्क और एक कुरसी भी थी। तीसरे शैनकक्ष में एक बिस्तर, अलमारी, एक मेज और एक कुरसी थी, लेकिन सनानधर नहीं था। घर को अकसर साफ किया जाता था, इसलिए यह धूल रहित, साफ और चमकदार था। हाला कि अगर में अंदर जाना चाते हैं, तो इसे एक बार फिर साफ करना होगा। मिस गो, निश्चंत रहें। तुम यिफान के दोस्त हो, इसलिए मैं तुमसे कभी जूट नहीं बोलूँगा। यहां की साथ सज्जा बिलकुल उच्चस तरकी है, और गुणवत्ता भी भैतरीन है। सभी फरनीचर में प्रमान पत्र, चाल गए। यहां वही था। काव्या ने फिर उन दोनों घरों को खरीदने का फैसला किया। हालांकि वेई जिरुई को पता था कि यहां बहुत संभव है कि काव्या घर खरीद लेगी, फिर भी वह सकारात्मक जवाब सुनकर रोमा चित था। हालांकि वेई जिरुई और किन य लगजरी मेंशन के सेल्स मैनेजर बन गए जो एक बड़ी रियल एस्टेट कमपनी थी। वह बहुत काबिल आदमी था। मिस गू क्या आप पूरा भुकतान या किष्टों में भुकतान करना चाती है। वी जिरुई ने पूछा। पूरा भुकतान काव्या ने उत्तर दिय वेई जिरुई फिर से चौक गए। पूर्ण भुकतान दो एक सो साट वर्ग मीटर सामने की स्थिती में बड़े अच्छी तरह से सजाए गए घरों की कीमत लगभग 13 मिलियन युआ है। यह लड़की अवश्य ही बहुत अमीर होगी। सच कहूं तो हाला कि फेंगवा अवासिय क्षेत्र था और यहां रहने वाले अधिकांच लोग अमीर थे, उनमें से कई ने किस्तों में भुकतान किया था। फेंगवा लगजरी मेंशन में वर्तमान में 2000 परिवार थे, लेकिन उनमें से केवल दर्जनों ने ही पूरा भुकतान किया था। यहां तक कि जि इसलिए एक बार में कुल कमिर्शन होना बहतर था। उन दो घरों के मालिक एक ही व्यक्ति नहीं होंगे। मैं केवल उनके एक पहचान पत्र की एक प्रती अपने साथ लाया था, इसलिए मैं पहले एक खरीदूंगा और दूसरे के लिए जमाराशी का भुकतान करूंगा। मैं कल पूरी रकम चुका दूंगी, काव्या ने कहा। कोई बात नहीं, वी जिरुई ने उत्तर दिया। फिर उन्होंने कानूनी प्रक्रिया में काव्या की मदद की। काव्या ने पहले ही गुमान के आईडी कार्ड की कौपी तयार कर ली थी। उसने संपत्ति के स्वामि गया घर था, इसलिए घर का रजिस्टर, एक पहचान पत्र और एक विवा प्रमान पत्र होना जरूरी था। काव्या न केवल अपने घनिष्ट संबन के कारण संपत्ति के स्वामित्व प्रमान पत्र पर गुक्विंग का नाम लिखेगी। वह यह भी जानती थी कि उसके चाचा जियांग जू एक अच्छे इंसान थे, जो गुक्विंग और जियांग जिन्यू के साथ बहुत अच्छा व्यवहार करते थे। इस प्रकार काव्या जियांग जू को एक बाहरी व्यक्ति के रूप में नहीं मानती थी। मिस्गू, आपके दोनों अच्छी तरह से स गए घर 165 वर्ब मीटर बड़े हैं. कुल कीमत 13.6 मिलियन युवा है. सबसे बड़ी छूट के बाद मैं आपको दे सकता हूँ, यहां कुल मिलाकर 12.92 मिलियन युवा है, वेई जिरुई ने कहा. बहुत बहुत धन्यवाद, काव्या ने उसे इमानदारी से धन्यवाद दि एक घर की कुल राशी 6.45 मिलियन युवा है, और दूसरे के लिए जमा राशी एक लाक युवान है. इस प्रकार मिजगू, आपको अभी 6.55 मिलियन युवा का भुकतान करने की आवशकता है, वेई जिरुई ने कहा. जब वेई जिरुई ने काव्या को काउंटर की ओर नि जाने वाले थे. गुमान वास्तव में पहले ही ठीक हो चुकी थी और अस्पताल छोड़ने के लिए तैयार थी. काव्या के जाने से पहले वेई जिरुई के पास एक चाबी छोड़ गई. उसने उसे प्रती घंता कार्य करता खोजने में मदद करने के लिए कहा. वह चाहती थी कि उसके आने से पहले घर को एक बार और साफ कर दिया जाए. यहां निश्चित रूप से वी जिरुई द्वारा आसानी से संभाला जा सकता है. एक बार काव्या के चले जाने के बाद, पूरे सेल्स हॉल में यहां खबर फैल गई कि वेई जिरुई ने पूरा भुक्ता के साथ दो घर खरीदने की योजना बना रहा है, लेकिन उसके पास सभी दस्तावेज नहीं थे, इसलिए उसने पहले जमाराशी का भुक्तान किया. वह कल वापस आ जाएगी. सब फिर से चौप गए. वह लड़की अवश्य ही बहुत अमीर होगी. शाम के पाँच बच कर 30 मिनट बस चुके थे जब काव्या चली गई. उसने गुकिंग के परिवार को आमंतरित करने के लिए तुरंट गुमान को फोन किया. उसने जश्न मनाने के लिए उन सभी के साथ दोपहर का भोजन करने का इरादा किया. सयोक से गुकिंग का परिवार आज गुमान के साथ अ ट्राफिक जाम ना होने पर अस्पताल पहुचने में केवल एक दर्जन मिनिट लगते थे, लेकिन अभी भीड का समय था, इसलिए काव्या को लगभग आधा घंटा लग गया। जब वहाँ अस्पताल पहुची, तो उसने एनकियान को फोन किया। उसने एनकियान को बताया कि उसकी मा जाने वाली थी, और वहाँ एक बार फ्री होने पर अनकियान को भोजन के लिए आमंतरित करना चाहती थी, काव्या भी प्रवेश शुल्प के लिए एनकियान को वापस भुखतान करना चाहती थी, एक कियान ने काव्या के पैसे लेने से म वहाँ वैसे भी उसे वापस भुक्तान करने जा रही थी। उपर जाने से पहले काव्या ने दिस्चार्ज प्रक्रिया पूरी की। मरीज के कमरे में काव्या ने एक एक करके गुकिंग के परिवार का अभिवादन किया। काव्या यहाद देखकर खुश थी कि उसकी मा का वजन कुछ बढ़ गया था और वहाँ पहले से अधिक पूर जावान थी। गुमान ने गुकिंग और जियांग जू को बताया था कि काव्या घर खोजने निकली थी। निंगिंग क्या तुम्हें घर मिल गया गुकिंग ने काव्या से पूछा कि वह कब आई। अगर काव्या को घर नहीं मिला तो गुकिंग ने उन्हें अपने परिवार के साथ रहने देने का फैसला किया ताकि बाद में उनके पास रहने के लिए जगह खोजने के लिए अधि महसूस किया. वह गर्मजोशी से मुस्कुराई. यह योई रोड के आसपास है. यह सुरक्षित है और कीमत स्वीकार्य है. काव्या ने उन्हें विवर्ण नहीं बताया. यह उप्युक्त समय नहीं था. यह जानकर कि काव्या किराय का मकान लेने के बजाए खरीदने जा रही ह योई रोड फेंगवा लग्जरी मेंशन की तुल्ना में अधिक ब्लॉक वाले डाउन टाउन के करीब था. गुमान ने निश्चित रूप से फेंगवा लग्जरी मेंशन के बारे में नहीं सोचा था. लेकिन वहां के बाकी घर भी सस्ते नहीं थे. एक घर की कीमत कम से कम दो मिलियन युवा होगी. क्या निंगिंग अभी भी निवेश के लिए कुछ पैसे आवंटिक करने की योजना नहीं बना रहा था? गुमान को हमेशा विश्वास था कि काव्या सबसे अधिक 10 लाक युवान की कीमत पर एक दूरस्थ शेत्र में एक धर खरी देगी. काव् काव्या ने फिर कहा, मैंने पहले ही दिस्चार्ज दस्तावेज पूरे कर लिये हैं. अब चलो पैकप करो और घर जाओ. चलो जशन मनाते हैं. ओ, गुमान अब जा सकती है. वह बहुत अच्छा है. हमें जशन मनाना चाहिए. हर कोई यह जानकर खुश था कि काव्या को एक मंत्रित किया. यह भोजन मुझ पर है. इसके लिए कोई मेरा मुकाबला नहीं करेगा. नहीं नहीं. यह भोजन मुझ पर होना है. अब आप सभी को मानसिक रूप से तयार होने की आवशकता है. क्योंकि मुझे आपको बाद में बताने के लिए कुछ बहुत इस प्रकार गुकविंग और जियांग जू को थोड़ा आराम मिला. केवल गुमान ही जानती थी कि क्या चल रहा है. लेकिन अगर गुमान को पता होता कि काव्या ने सिटी एफ के सबसे महंगे इलाके में दो घर खरी दे हैं, तो वहाँ पूरी तरह से चौक जाती. जियां निंगिंग इन्हें आपके पास किसने भेजा है? वे बहुत अधिक हैं और महंगे होने चाहिए गुकविंग को उन उपहारों का पता नहीं चला जो काव्या को अब तक मिले थे. कुछ मेरे स्कूल के साथियों में से हैं, कुछ डॉक्टर के हैं, जो इस अस्पताल में मेर वास्ते में एक टैक्सी बुलाई. उनके अस्पताल से निकलने से पहली ही कार बाहर उनका इंतजार कर रही थी. जब कार फेंगवा लगजरी मेंशन के पास रुकी, तो इसकी शांदार इमारतों को देख कर हर कोई चकित रह गया. उन्हें लगभग यहां विश्वास हो ग यह सोचकर गुकविंग ने पूछा, निंगिंग, क्या यहां किराय के लिए कोई घर है? गुमान को भी समझ नहीं आया कि काव्या उन्हें यहां क्यों ले आई? काव्या ने कहा, अभी हमारे पास दैनिक जरूरतों की बहुत सी चीजे नहीं है, तो चलिए पहले सुपरमा प्रकेट में चला गया. उन्होंने मुख्यरूप से कुकर, सामगरी और भोजन के साथ-साथ कुछ अन्य दैनिक आवशकताएं भी खरीदी. काव्या तीन शीट से खुद खरीदने गई. वे इतने कम समय में अपनी जरूरत की हर चीज नहीं खरीद सकते थे, इसलिए उन्ह पहले ही अपनी नौकरी छोड़ दी थी. काव्या ने उसे बाद में एक मिलियन युआ की सीमा के साथ एक क्रेडिट कार देने की योजना बनाई, ताकि वह जो चाहे खरीद सके. जब वे भुकतान करने गए, तो बाकी सभी बाहर इंतजार कर रहे थे, जबकि काव्या बिल काव्या ने निर्विवात स्वर में कहा. बात में काव्या के अंदर चलने के लिए बाकी सभी घबराय होए थे. भले ही वे अंदर चले गए, फिर भी उन्हें विश्वास नहीं हो रहा था कि यह सच है. वे दर्शनिय स्थलों की कार में सवार हो गए और सभी द्रिशे देखकर चकित रह गए. उन्होंने कभी विश्वास नहीं किया होगा कि उन्हें अपने पूरे जीवनकाल में तक कुछ नहीं कहेगी जब तक वे घर नहीं आ जाते. वे लिफ्ट से नौवी मंजिल पर गए. काव्या ने चाबी निकाली और अपने घर का दर्वाजा खोल दिया. यहां नमबर 901 था. दर्वाजा खुलते ही वे सभी अंदर चले गए. क्या जाते ही जाते ही अंदर छूवाजा के लाजाए.